हेलो भाइयों, स्वागत है आपका अपने चैनल FANTASY DOORDARSHAN में। चलिए बात करते हैं आज का जो मैच होने वाला है सीपी वर्सेस जीजी का, बहुत ही ज़्यादा खास और बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन मैच है। तो वीडियो में लगातार बने रहिएगा। हम इसमें, हम इस वीडियो में सिर्फ केवल इंपॉर्टेंट जो चीज़ होता है जिसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए, सिर्फ वही चीज़ कवर करेंगे। बाकी जो अननोन चीज़ होता है जैसे वेन्यू, पिच, ये सब वगैरह अपन डिस्कस नहीं करने वाले आज ज़्यादा, तो वीडियो में भी बड़ी नहीं बनेगी ज़्यादा। तो वीडियो में लगातार बने रहिएगा, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि इसमें अपने अपन A to Z detail provide कर रहे हैं जो आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, जो आपके लिए सपोर्टिव रहेगा टीम बनाते समय। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। जो नए हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को कर दीजिएगा प्रेस। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए वीडियो को। एक चीज़ और बता दूं गाइस, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, तो वहां से आप जाकर ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि आप वहां पर ज्वाइन करोगे तो अपन नया वीडियो डालेंगे तो आपको अपडेट सबसे पहले मिल जाएगा। यदि कोई चेंजेस होता है इस टीम में या फिर कोई न्यू प्लेयर आता है तो उसका आपको रिकॉर्ड चाहिए तो वो सब अपन टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर देते हैं। तो बिल्कुल ये बात को ध्यान में रखते हुए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। अब बिना देर किए हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो ये भाई दसवां मैच है सीपी वर्सेस जीजी का, थर्ड जून को है, मतलब आज ही का दिन ये मैच है। dream11 spiceislet t20 का मैच है ये। वेन्यू की बात करूँ, नेशनल cricket स्टेडियम जॉर्ज ग्रैंडा का है। अब इधर से पिच रिपोर्ट की बात करूँ भाई, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, तो नेशनल cricket स्टेडियम है भाई एस टी जॉर्ज का। अब एस टी जॉर्ज का नेशनल स्टेडियम है, तो यहाँ पर मेरे को first inning score, average score भाई मुझे फर्स्ट इनिंग का 102 नज़र आ रहा है। और यदि बॉलर अच्छे खासे लाइन में, अच्छा खासा लेंथ में बॉलिंग करेंगे तो उनको विकेट लेने का चांस बहुत अच्छा खासा मिल जाएगा, तो ये बात का ध्यान रखिएगा। टोटल इस फील्ड पर नौ मैचेस हो चुके हैं। जो पहले बैटिंग किया भाई वो चार बार जीत चुका है, और जो बॉलिंग किया है पहले वो पांच बार जीत चुका है। तो मतलब आपको क्या लगता है, जो पहले बैटिंग करेगा वो जीतेगा या जो पहले बॉलिंग करेगा वो जीतेगा? कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट का रहेगा इंतज़ार। चलिए बात करते हैं अब इनका रिसेंट फॉर्म। भाई रिसेंट फॉर्म क्या है इनका, अभी रिसेंट जो तीन मैच खेले उनका रिकॉर्ड क्या है। तो तीन मैच रिकॉर्ड बता दूं भाई, दोनों का बराबर ही है, मतलब आ, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है, बाकी मैचेस में रिकॉर्ड इनका बराबर ही है, क्योंकि जॉर्ज जनरल्स भी दो मैच जीत कर आ रही है और सिनेमा पेसर्स भी दो मैच जीत कर आ रही है, एक मैच हार कर आ रही है। जॉर्ज जनरल्स भी एक मैच हार कर आ रही है। तो ये बात को ध्यान में रखते हुए टीम बनाइएगा। बैटिंग ऑर्डर मतलब आपको दोनों टीम से बैलेंस प्लेयर को डिसाइड करना है अपनी टीम में, मतलब किसी टीम को प्रायोरिटी नहीं देना है आपको, सिर्फ बॉलर्स ऑलराउंडर्स के साथ जाना है, ये बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। हर वीडियो में बताता हूँ, इस वीडियो में भी बता रहा हूँ आपको। अब भाई अपन बात कर लेते हैं सिनेमन पेसर्स के बीच का बैटिंग ऑर्डर क्या रहने वाला है, इनके प्लेयर्स का स्टैट्स क्या है। तो पूरा भाई जितना मैचेस इन्होंने खेला उसके हिसाब से हमने कवर किया है, तो वीडियो में लगातार बने रहिएगा। इसलिए मैं बोल रहा था आपको वीडियो में बने रहने के लिए, क्योंकि आपको क्या है ए टू जेड डिटेल पता चलेगा।
तो बात करते हैं सीपी की तरफ से बैटिंग ऑर्डर क्या रहने वाला है, तो टॉप में आएंगे ए अंथंजनी। तो इनका बात, ये बात ध्यान रखिएगा, जो आपका बैटिंग ऑर्डर रहता है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। सेकंड राउंड पे आएंगे भाई, सेकंड राउंड पे एम नारायण आएंगे जो कप्तान है टीम के। और सेकंड फर्स्ट में ओपनिंग करने ओपनर्स के साथ कौन आएंगे, तो एच कैम्बेल आएंगे, ठीक है। थर्ड फोर्थ नंबर पे कौन आएगा भाई, चार्ट चार्लेस आएगा। फिफ्थ नंबर पे के पीटर्स, फिर सिक्स पे आएंगे अडिल बेगस, फिर जॉस एडम्स, फिर जावेद हैजार्ड, फिर उसके बाद एल लेविस, फिर J S Paul, R Williams. तो कुछ इस प्रकार का इनका भाई प्लेइंग इलेवन रहने वाला है। बैटिंग ऑर्डर के साथ मैंने यहाँ डिनोट किया है, तो आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मे बी इसमें कुछ चेंजेस होता है भाई, तो ये मैं नहीं बोल सकता कि ये कंफर्म रहेगा, लेकिन लास्ट जो मैचेस हुआ है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको प्रेडिक्ट कर रहा हूँ यहाँ पर कि ये जो लाइनअप है भाई ये एकदम कंफर्म है लाइनअप। बाकी आपको नीचे प्लेयर्स का स्टैट्स बता दूं, इस टीम के प्लेयर्स का स्टैट्स क्या है, बैट बॉलर्स का स्टैट्स क्या है, कौन डेथ में बॉलिंग करता है, सब कुछ मैंने कवर करने की कोशिश की है। तो बात करते हैं अब भाई इनका स्टैट्स की बिना देर के हुए। तो स्टैट्स की बात कर ले तो एक मिनट भाई, आपको पूरा डिटेल्स में स्टैट्स में बताऊंगा। अब भाई ये पूरे वीडियो का सबसे मेन पार्ट आ जाता है, ये प्लेयर्स का स्टैट्स क्या है। तो प्लेयर्स के स्टैट्स की बात करूँ भाई, सबसे मेन पार्ट है वीडियो का, तो वीडियो में बहुत केयरफुल होकर देखिएगा। फर्स्ट में आते हैं मोस्ट रनर्स, कौन कौन इस टीम से सबसे ज़्यादा रन्स बनाए हैं, तो ये बात ध्यान रखिएगा। आप टीम बनाते समय आपको ये प्लेयर्स को अपनी टीम में पिक करना ही करना है। तो मैच इन्होंने तीन तीन खेले हैं, सबने तीन खेला है, लास्ट का एक बंदा सी चार्लेस है जो दो मैच खेल के आ रहा है, लेकिन इनको बैटिंग प्रॉपर फर्स्ट तीन वाले को प्रॉपर जहाँ तक मेरा लाइन गया ये वाला, यहाँ पर तक आपको तीन इनिंग्स में बैटिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं ये प्लेयर्स। लेकिन लास्ट का जो प्लेयर है के पीटर्स, तीन मैच खेला है लेकिन दो मैच सिर्फ उसको बैटिंग मिला है, बाकी उसको बैटिंग वगैरह नहीं मिला है, तो ये बात ध्यान में रखिएगा। अब रन की बात कर ले भाई, तीन मैच में तीन इनिंग्स में एक सौ तिरासी रन, एवरेज 90.0 का है, स्ट्राइक रेट दो सौ चार दशमलव चौवन का है, ए एथंजा नाम है इनका। एच कैम्बेले की बात करें भाई, तीन मैच में तीन इनिंग्स में सतासी रन है, उनतीस एवरेज इनका स्ट्राइक रेट एक सौ बयालीस दशमलव बासठ है। एम नारायण की बात करूँ भाई, तीन मैच में तीन इनिंग्स में इनका अठारह रन है, प्लस अठारह का एवरेज है, एक सौ बारह दशमलव पचास का स्ट्राइक रेट है। के पीटर्स की बात करो, तीन मैच में दो इनिंग्स में भाई सत्रह रन है, सत्रह का स्ट्राइक एवरेज है, एक सौ चौवन दशमलव चौवन का स्ट्राइक रेट है। सी चार्लेस का तो आपको सो ही हो रहा होगा, दो मैच खेले भाई, एक ही मैच में इनको बैटिंग मिला, लेकिन उसमें भी रन अच्छा खासा देखने को नहीं मिला इनका, एक ही रन बना था। एवरेज भी इनका एक ही का रहा है क्योंकि इनका फर्स्ट मैच था ये, और तैंतीस दशमलव तैंतीस का इनका रहा है स्ट्राइक रेट, तो ये बात का ध्यान रखिएगा। अब मोस्ट विकेट्स की बात कर ले इस टीम की तरफ से बॉलर्स सबसे तगड़े कौन से रहने वाले हैं, कौन सबसे ज़्यादा विकेट ले जाते हैं, तो वीडियो में लगातार बने रहिएगा, उस टीम की भी बात करेंगे। के पीटर्स की बात करो, तीन मैच में तीन ओवर में भाई चार विकेट ले गए थे।
इकोनॉमी 8.66 का है, स्ट्राइक रेट 4.50 का था। के पीटर्स की बात करूँ, यहाँ पर आपको के पीटर्स थर्ड फोर्थ नंबर पे आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। तीन इनिंग्स में इनको दो बार बैटिंग मिला है, बाकी ये बॉलिंग करते हैं, तो मतलब आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे रहे हैं, दोनों में इनका अच्छा खासा रिकॉर्ड है। के पीटर्स को बिल्कुल मस्ट पिक है आपके लिए, अच्छा खासा रखना ही रखना है। एम नारायण की बात करूँ भाई, तीन मैच में सिक्स ओवर मिला इनको और दो विकेट ले गए हैं पूरे तीन मैच में। आठ का इकोनॉमी रेट है भाई इनका, एटीन का स्ट्राइक रेट है, मतलब पिटवाते ज़्यादा हैं, इकोनॉमी इनका एट का है और स्ट्राइक रेट मतलब पीटते ज़्यादा है। तीन मैच में तीन इनिंग्स में इनका रन भी मिलता है भाई, मतलब विकेट भी ले जा रहे हैं आपको, बैटिंग से भी पॉइंट दे रहे हैं, तो ये बात का ध्यान रखिएगा। सी चार्लेस जो सबसे लास्ट वाले प्लेयर थे, दो मैच खेले थे जिनमें से एक में इनको बैटिंग मिला सिर्फ, उनकी बात करो भाई पाँच ओवर मिला था इनको, दो विकेट ले गए थे तीन मैच में, मतलब बंदे में पावर है विकेट लेने की, तो ये बात ध्यान रखिएगा। आपको पूरे यूट्यूब में ऐसा कोई एनालिसिस करके नहीं बताएगा, तो वीडियो में लगातार बने रहिएगा। ए बैक्स की बात करो भाई, तीन मैच में चार ओवर मिला इनको, चार ओवर में एक विकेट ले गए मात्र, ग्यारह का इकोनॉमी रेट है, स्ट्राइक रेट चौबीस का है, मतलब आपके लिए एक डिफेक्टिव पीस ए बैगस है, आप इनको छोड़ भी सकते हो। मे बी मैं आपको फाइनल अपडेट टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। आर विलियम्स की बात करो भाई, तीन मैच में 4.2 का ओवर है इनका और एक विकेट ले गए हैं पूरे इस तीन मैच के टूर्नामेंट में। 14.53 का इनका इकोनॉमी है और स्ट्राइक रेट 26 का है। तो मतलब इन सभी प्लेयर्स का रिकॉर्ड आपको पता चल गया होगा, मे बी आपको सब क्लियर हो रहा हो। यदि कोई डाउट होता है तो कमेंट करके बताइएगा, अपन लाइव सेशन स्टार्ट करके आपको सब क्लियर कर देंगे वहाँ। तो भाई आपने स्टैट्स वगैरह तो देख लिया होगा, अब बात करते हैं भाई इनका बैटिंग ऑर्डर क्या रहने वाला है जीजी की तरफ से। तो जीजी की तरफ से ओपनिंग कौन करेगा, बेंजामिन वेवेल। फिर सेकंड में कौन आएगा भाई, जॉर्ज केनेनी, फिर रोनाल्ड कैटो, फिर उसके बाद एडवर्ड लैरी, फिर मैकडोनाल्ड डेनियल, फिर मैथ्यू एनिल, फिर चार्लेस रेनोल्ड, फ्रेसल माइकल, फिर पैस्कल नियोलोन, नारायण सुनील, फिर रेड हेड निकलस। तो भाई कुछ इस प्रकार का इनका प्लेइंग इलेवन है, बैटिंग ऑर्डर है, कुछ इस प्रकार के प्लेयर्स ओपनिंग करेंगे और second down, third down, fourth down, fifth down, six down पे आएंगे बैटर्स। अब इनके प्लेयर्स का स्टैट्स की बात करो भाई, तो इनके प्लेयर्स का भी स्टैट्स देख लेते हैं एक बार। भाई इतना कुछ आपके लिए किया है तो वीडियो को एक लाइक तो बनता ही है, तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, जिससे क्या है अपने को सब्स अपने को थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। सब्सक्राइब कर दीजिएगा यदि नए हो तो, बेल आइकन को कर दीजिएगा प्रेस। चलिए बात करते हैं प्लेयर्स की। तो ववल बेंजामिन की बात करो जो ओपनिंग करते हैं, तीन मैच में तीन इनिंग्स में छियानवे रन है भाई, अड़तालीस का एवरेज है, स्ट्राइक रेट एक सौ चौरासी का है। रोनाल्डो कैटो के बात करो जो टीम के कप्तान है, तीन मैच में तीन इनिंग्स में छियानवे स्कोर किया है, बत्तीस का एवरेज है इनका, स्ट्राइक रेट दो सौ अठारह का भाई, मतलब तगड़े प्लेयर हैं बेंजामिन और कैटो। थर्ड में आते हैं केजर, तीन मैच में तीन इनिंग्स में उनचास रन, सोलह दशमलव तैंतीस, एक सौ छियासठ, एक सौ सोलह का स्ट्राइक रेट है इनका। ए मैथ्यू आ जाते हैं, तीन मैच में तीन इनिंग्स में इनका तेईस रन है, ग्यारह दशमलव पचास का एवरेज है, एक सौ पंद्रह का स्ट्राइक रेट है। एल एडवर्ड की बात करो भाई, तीन मैच में तीन इनिंग्स में बीस है इनका रन, और 6.6 का इनका एवरेज है और 125 का इनका स्ट्राइक रेट है। डैनियल मैकडोनल्ड की बात करूँ भाई, तीन मैच में तीन इनिंग्स में 10 रन है मात्र और पाँच का इनका एवरेज है 125 का इनका स्ट्राइक रेट है। एंड पैस्कल की बात करूँ भाई, तीन मैच में एक इनिंग्स में सिर्फ इनको एक बार बैटिंग मिला, वो भी एक रन बनाए, बाकी इनका एवरेज उतना अच्छा खासा है नहीं, एक ही होगा। स्ट्राइक रेट पचास का है, तो ये बात का ध्यान रखिएगा। मैं यहाँ पर आपको बॉलर्स के मैं क्लियर कर दे रहा हूँ कौन डेथ में बॉलिंग करने आते हैं, ये आपको पता ही चल जाएगा इस ऑर्डर को देखकर। तो फर्स्ट में आते हैं भाई रेड हेड निकलस, इनकी बात करो तीन मैच में छः ओवर में सात विकेट ले गए, इकोनॉमी 8.83 का है। लैरी एडवर्ड की बात करो तीन मैच में सिक्स ओवर में चार विकेट ले गए भाई, 7.83 का इनका इकोनॉमी रेट है, स्ट्राइक रेट नाइन का है। न्यू पैस्कल की बात करो तीन मैच में सिक्स ओवर में दो विकेट ले गए भाई, 7.83 का इनका इकोनॉमी है। एफ माइकल की बात करो भाई, तीन मैच में सिक्स ओवर्स में इन्होंने दो विकेट ले गया है, दस का इनका इकोनॉमी रेट है और स्ट्राइक रेट अठारह का है। डी मैकडोनल्ड की बात करो तीन मैच में चार ओवर में एक विकेट ले गए मात्र भाई, ज़्यादा ओवर्स भी नहीं मिला इनको करने के लिए। बारह दशमलव पच्चीस का स्ट्राइक रेट इकोनॉमी है, माफ़ करेगा, और चौबीस का इनका स्ट्राइक रेट है। अब चलिए बात करते हैं आगे टॉप पिक्स आपके लिए कौन कौन से रहेंगे आफ्टर एनालिसिस। भाई वीडियो लंबी होते जा रही है इसलिए अपन टॉप पिक्स बता दे रहे हैं, बाकी सब प्लेयर्स का स्टैट्स आपको बता चुके हैं। ए अथेंजर रहेंगे टॉप पिक्स, एच कैम्बेले रहेंगे, ई एडवर्ड, ई लैरी रहेंगे आपके लिए, फिर रेड हेड निकलस रहेंगे। तो कुछ इस प्रकार के प्लेयर आपके लिए टॉप पिक्स रहेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन का सजेशन की बात करूँ तो कैप्टन वाइस कैप्टन का सजेशन मैंने दे ही दिया, यहाँ पर आप देख ही सकते हो भाई। बिना देर के हुए वीडियो को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, जिससे क्या है अपने को मोटिवेशन मिलेगा। स्मॉल लीग टीम यदि लगाते हो तो उसके लिए आपके लिए बेस्ट ऑप्शन कौन से रहेंगे मैं आपको भाई इस टीम को आप एसएल में ट्राई कर सकते हो, आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हो, फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगा, तो टेलीग्राम पे जुड़ना मत भूलिएगा। तो ये मेरा एसएल का टीम है स्मॉल लीग के लिए, रेडी रहना। और ग्रैंड लीग का टीम आपको दिखा दूँ, एक मिनट वेट करिएगा। तो भाई ये मेरा जीएल का टीम है, तो देख सकते हो आप, मैंने हर हर चीज़ वीडियो में क्लियर कर दिया है। यदि कुछ क्लियर नहीं हुआ हो तो प्लीज़ कमेंट करिएगा, जो डाउट होगा उसको कमेंट करिएगा, अपन क्लियर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो में लगातार बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं भाई हमारे नेक्स्ट वीडियो में नया एनालिसिस के साथ, तब तक जय हिंद।